हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी युट्यूब चनल पर तो गाईस आज की सोडों में हम आपको बताने वारे हैं कि अगर इन्फिनिक्स मोबाइल में फ्रीफार मैक्स गेम का ओबीवी फाइल सेट नहीं हो रहा है कोई भी प्रॉलम आ रहा है तो कैसे सौल करें और ओवी को सेट करके गेम खेलेंगे तो गाईस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो गाईस सबसे पहले गेम को चालू करने के लिए क्या करना है आपको Z Achiever आपको इंस्टॉल करना है जो कि आपको प्लेस्टोर पर मिल जाएगा प्लेस्टोर में जाना है सर्च बार में क्लिक करके आपको यहाँ पर टाइप करना है Z Achiever आप इसका लोगों यहाँ से देख सकते है मातर 4MB का आप है गैस अगर आपको इसमें पहले कोई प्रोलम आ रही थी तो यहाँ पर देखे साथ मई वो न्यू अपडेट आया है जो इसमें प्रोलम थे समयाँ पर सही हो जुकिये हैं अब यह सही से वर्क करेगा तो इसे यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है देखे मैंने install कर रखा है मैं इसे open करता हूँ और permission allow कर देना है मैंने permission allow कर रखा है अब आपको सबसे पहले वहाँ पर जाना है जहाँ पर आप game रखे हैं फिर आपको apkp किलिक करना है अगर आपने install कर रखा है तो कोई बात नहीं आप चाहिए तो फिट से इसे यहां से install कर सकते हैं या delete करके यहां से install कर सकते हैं और गाईस अगर आपके पास OV file नहीं है या game नहीं है तो आप किसी friend से ले सकते हैं मैंने इस पर वीडियो बनाया है आप जाकर देख लेना पर इस वीडियो को पूरा देख लीजिए तो यहां से हम done करते हैं अब आते हैं बैक और गाईस game को एक बार open करते हैं गेम पूरा open नहीं होगा क्योंकि OV file सेट नहीं है तो गेम इस परकार open होगा आपको बैक आना है बैक आने के बाद जेट अचिवर आपको open करना है फिर आपको android वाले folder में जाना है यहां पर भी permission मांगेगा आपको allow कर देना है फिर जाना है OV वाले folder में अब यहां पर free fire max का आपको file मिल जाएगा आपको बैक आना है अब बैक आने के बाद वहां पर जाना है जहां पर आप रखें OV file ध्यान रहेगा इस permission allow कर देना है अगर आप डेनी कर देंगे allow नहीं करेंगे तो नहीं होगा तो अब यहां से आप OV file को copy कर ल option मिल जाएगा यहां फिर का इस दूसरा तरीका है यहां पर आप देखे औरेंज कलर पर file के सामने क्लिक करेंगे फिर आप उपर यहां पर क्लिक करेंगे फिर यहां से कॉपी यहां से कॉपी या कट कर सकते हैं तो मैं यहां से कॉपी पर क्लिक करता हूं अब आपको ऊपर क साइड यहाँ पर क्लिक करना है चली क्लिक करते हैं फिर डिवाइस मेमोरी पर क्लिक करना है फिर एंड्रोइड वाले फोल्डर में फिर फिर फ्रीफार मैक्स वाले फोल्डर में और फिर आपको नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देना है क्लिक करके और इस प्रकार पेस्ट हो जा तो गाइस इस तरीके से आप वी फाइल को सेट कर सकते हैं तो आज वुड़ियों बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सक कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू